नमस्कार, मैं हूं देवेंद्र, आप देख रहे हैं पंजाब केसरी टीवी। हरियाणा विधानसभा का विशेष सत्र हरियाणा सरकार की तरफ से बुलाया गया है। कल विशेष सत्र होना है क्योंकि पंजाब विधानसभा में चंडीगढ़ पर अपने हक को लेकर एक प्रस्ताव पारित किया गया। किस तरीके से रहने वाला है इसी को लेकर बात करेंगे। हरियाणा से कोसली से भाजपा के विधायक लक्ष्मण सिंह यादव मेरे साथ हैं, बात करते हैं। यादव साहब, जिस तरीके से पंजाब विधानसभा में प्रस्ताव पारित किया गया और अब विशेष सत्र बुलाया गया है, आपको क्या लगता है कितना असर पड़ेगा और क्या ये प्रतिक्रिया है उनके एक्शन की?
देखिए, सबसे पहले तो केजरीवाल अनेक वादे करके और सब कुछ फ्री करने का वादा दे के आया था पंजाब के जनता को, लेकिन मुझे लगता है कि इस तरह के असंवैधानिक बात कह के वो पंजाब की जनता का जो दिशा भटकाने का काम कर रहा है। बाकी ये कोई नई बात नहीं है। जब 1966 में जब हमारा 60-40 का जब बंटवारा कोई बात का हो गया तो बार-बार उन घावों को क्यों क्रोधने का काम कर रहा है। इससे प्रजातंत्र का भी हनन होता है, इसमें जनता में भी अलग-अलग रोष होता है और जो अच्छा शांतिप्रिय वातावरण चल रहा है उसको अशांतिमय करने का प्रयास केजरीवाल जी कर रहे हैं, तो ये निंदनीय है। और मैं ये समझता हूँ कि निंदा के साथ-साथ ये उनका बचपना भी है।
तो जिस तरीके से अब हमने विशेष सत्र बुला लिया है तो उस एक्शन का रिएक्शन है ये, हम ये माने?
नहीं, देखिए, ये तो ज़रूरी है कि भाई जब अगले वाला जो काम कर रहा है उसका रिएक्शन ऑटोमेटिक है, इसीलिए अचानक विशेष सत्र हरियाणा ने सरकार ने बुलाया है और सभी राजनीतिक दलों से चर्चा करने के बाद कल का सत्र होगा। उसमें हमारा मुख्य मुद्दे यही रहेंगे कि भाई हम जब बंटवारा पहले हो गया, चाहे वो एस वाई एल का हो, चाहे वो आपका गाँव का हिंदी भाषी क्षेत्र का हो, चाहे वो यूनिवर्सिटी का मामला हो, क्योंकि आपने देखा चार चार परसेंट दोनों स्टेटों का यूनिवर्सिटी का और बानवे परसेंट सेंटर का है, तो वो हमारा चार परसेंट नहीं मिल रहा, चाहे उसका मामला हो और फाजिल का अबोहर का मामला हो और चंडीगढ़ के का मामला हो, तो बहुत सारे अनेक मुद्दे को जन्म दे दिया इन्होंने।
गाँवों का है, हिंदी भाषा।
और हम चाहते हैं कि ये अनेक मुद्दों पे कल विधानसभा में चर्चा हो और इसके जो आज कल के बेंच ना क्या नाम है केजरीवाल की सरकार ने जो इस तरह का निंदा प्रस्ताव पास किया उसकी निंदा हम करते हैं। और हम ये चाहते हैं कि अनेक चीज़ें जैसे बंटवारे में हमें मिलनी चाहिए। जब पंजाब अलग-अलग तीन क्षेत्रों में बटा, चाहे वो हरियाणा बना, चाहे वो हिमाचल बना, चाहे वो पंजाब बना, तो जब भाई उनका बंटवारा होता है तो वो समान तरीके से होता है और उसी के आधार पर सब चलना चाहिए। अशांति फैलाने का जो प्रयास किया जा रहा है, इसके पीछे मुझे केजरीवाल की मंशा कुछ और लगती है। कहने को तो ये कहता है कि दिल्ली में पानी नहीं आ रहा, ऊपर से करनी चाहिए थी पानी की बात, उल्टा नए नए फार्मूले ढूंढ कर जनता को गुमराह कर रहा है। और मैं अगली बात कहूँ कि ये जो इस तरह के जो असामाजिक ये निर्णय था, ये इस तरह का नहीं होना चाहिए। इससे सौहार्द हमारा बार बार ख़राब होता है।
जी बिल्कुल। एक आपके एरिया में अहीर रेजिमेंट बनाने की मांग को लेकर लगातार धरना चल रहा है, आपने भी विधानसभा में जोर शोर से इस मुद्दे को उठाया था और जब आप आ, का समर्थन भी सभी दलों के विधायकों ने किया था, आ, दिक्कत कहाँ आ रही है, अब तक क्यों नहीं ये बन पाया है और आगे आ, जो ये लड़ाई कह सकते हैं, आंदोलन है, ये किस तरीके से आप आ, का अहीर रेजिमेंट का रहेगा?
देखिए, सबसे पहले तो मैं ये कहना चाहूँगा कि जिन कौम का सैन्य इतिहास रहा है उनको सम्मान देने में नहीं कोई फ़र्क नहीं पड़ता, उनको सम्मान देना चाहिए।
जी।
क्योंकि मेरे को भी किसी एंकर ने पूछा कि जी आज जातिगत रेजिमेंट हैं तो ये बार बार जातियों के नाम से रेजिमेंट क्यों होती हैं? तो मैंने कहा हम तो समानता चाहते हैं, जातिगत रेजिमेंट होनी भी नहीं चाहिए।
जी।
अगर हैं तो इसमें यादवों को भी जोड़ दो, क्योंकि उनका सैन्य इतिहास भी है।
जी।
आपने देखा जितनी आज़ाद जंग आज़ादी से पहले और आज़ादी को कायम करने के लिए जितनी लड़ाई रही हो, उनमें यादवों का एक बहुत बड़ा योगदान है, अहीरों का एक बहुत बड़ा योगदान है। तो उसको उसको सम्मान देने में कुछ नहीं जाता। और ये केंद्र सरकार का है, निरंतर प्रदेश में भी विधानसभा में भी कई लोगों ने इस मांग को उठाया है और सेंटर में भी बहुत सारे एमपीज ने इस मांग को संसद में उठाया है, राज्यसभा में उठाया है। और मुझे लगता है कि आज क्योंकि जब हम पचहत्तरवां अमृत महोत्सव मना रहे हैं तो उन उन शहीदों को, उन सैनिकों को सम्मान देने के लिए ही मना रहे हैं जिनके कारण आज़ादी आई और जिनके कारण आज़ादी कायम रही, तो आज उन्हीं को सम्मान के लिए मना रहे हैं। तो अब मौका भी है, दस्तूर भी, और मैं समझता हूँ कि आज हमारी सरकार जो है वो देशभक्तों का सम्मान करती है, उसके अंतर्गत ये डिमांड भी जायज़ है और ये जल्दी भविष्य में हो जाए, ऐसा मेरे क्षेत्र के लोग भी चाहते हैं।
जी चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया। लक्ष्मण सिंह यादव कोसली से भाजपा के विधायक मेरे साथ थे और जिस तरीके से पंजाब विधानसभा में एक प्रस्ताव पारित किया गया चंडीगढ़ पर अपने हक को लेकर और अहीर रेजिमेंट की मांग लगातार दक्षिण हरियाणा से उठती रही है, उसको लेकर भी बात की। मैं हूं देवेंद्र, देखते रहिए पंजाब केसरी टीवी। नमस्कार।